Welcome Friends in Health Rambo दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सिर की खुजली, उसके क्या कारण होते हैं उसके क्या घरी रूपाए हैं ज़िए हम बात करें सर की खुजली के कारण तो पहला जो कारण होता है Atopic Dermatitis जिसको एक्जेमा भी बोलते हैं बहुत ही कॉमन समस्या होती है इसमें होता क्या है Atopic Dermatitis में इसमें इसकी वैसे क्या हो सकता है आपकी जो इसकिन है सर की उसमें लाल पना सकता है सूजन हो सकती है, खुजली हो सकती है साथ-साथ में जो आपकी इसकिन के तरचा है उसमें आपको हरवक दमकन सी महसूस होगी दूसरा होता है स्कैल्प सोराइसिस ये भी बहुत कवर्मन समस्या होती है जिसकी वज़ा से व्यक्ति को बहुत जादा कुझली होती है और काफी बार क्या होता है वो खुझला खुझला के बलड भी निकाल लेते है इसके क्या लक्षण होते है इसमें क्या होता है सर में पपड़ी सी जम जाती है खुझाने की वज़ा से लाल पैच हो जाते है डेंडव जैसा फुला होता है और सिर में जो ढूचा है वो भी शूर्श को जाती है इसके वawsze साथ ब्हूएसे बहुत ज़्वाम हुजली होती है जलन होती है या कराज भी ज़र जाते हैं और इसकी वज़ए से बॉख़ें कि बाल भी ज़ड़ जाते हैं यतो बहुत common समय होती है उसके अलावा बहुत सारे लोगों को हेर ओयल से अलरजी होती है या शैम्पू से अलरजी होती जिसके बारे मुनको पता नहीं होता जिसका मागे डिसकस करेंगे उसके अलावा रूसी या डैंडराफ हो सकती है रूसी ये डेंडर्फ के लिए जो आप हेर और ये शैंपू इस्तमाल कर सकते हैं उसकी इलर्जी की वज़ा से भी या अन्ने पॉड़क की इलर्जी से भी ऐसा हो सकता है तो शैंपू के इस्तमाल करते वक्त आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है जैसे शैंपू की बोतल पर दिशा ने देश जो भी डारेक्शन दिये गए होते हैं उनका पालन करना होता है क्योंकि हर शैंपू में कमपोजिशन अलग होती है उसको अलग-अलग इस्तमाल करने का लिखा होता है आप शैंपू कर रहे हैं तो रोजाना ये हफ़ते में दो बार शैंपू कर सकते हैं उसके अलावा आप डेली जो नॉर्मल शैंपू है वो करें रोजाना जो है डेंडर वाले शैंपू का इस्तमाल ना करें उसके अलावा डेंटर शेंपू का इस्तमाल करते समय याद रखें जिसमें कोल्टार वगरा है उसका इस्तमाल डॉक्टर के सजेशन पर ही करें इसके अलावा सर के में जो जुएं होते हैं उसकी वज़ासे भी आपको काफी बार खुजली होती है याद रखें सर में जुएं में जो उनके जो जुएं के अंडे होते हैं जो वाइट कलर के होते हैं या जुएं दोनों हो सकते हैं जिसकी वज़ासे आपको खुजली हो सकती है उसके अलावा सर में दाथ की वज़ासे भी आपको खुजली हो सकती है या फिर जो nerves problems होती है यती किसी को vitamin B, 12 वगरा की कमी है या फिर skin का cancer है इसकी वज़र से भी सर में खुजली हो सकती है शोदि हम सर की खुजली के घरेलूप चार की बात करें तो सबसे पहला होता है सेब का सिरका सेब का सिरका आप market में अबलेबल होता है medical store पे आप इसली ले सकते हैं इसमें antimicrobial properties होती है यह क्या करते हैं कि जो आपके सर में microbes की वज़र से खुजली वगरा होती है उसको दूर करते हैं उसके अलावा जो natural narial coconut oil तेल होता है इसके अंदर anti-inflammatory property होती है मतलब यह सूजन को कम करते हैं जिसके वज़र से खुजली भी कम होती है उसके अलावा जो peppermint oil है पुदीने का तेल इसके अंदर antibacterial properties होती है जो क्या करते हैं जो fungal वगरा यह bacterias की growth हो जाती है उसको रोकते हैं उसके अलावा tea tree oil जो होता है इसमें antiseptic और antifungal दोनों property होती है जो इस वह से आपके जो तचा में इस skin में जो hair की जो होता है जो white patches होते हैं इससे काफिया तक अराव मिलेगा उसके अलावा alloy vera का जो भी आप इस्तमाल कर सकते हैं इसमें anti-inflammatory property होती हैं जो सूजन को रोकती हैं या फिर आप baking soda और olive oil दोनों का combination का इस्तमाल कर सकते हैं जिसमें antifungal और antibacterial properties होती हैं उसके अलावा आप खाने में दही और अंडो का भी इस्तमाल कर सकते हैं जो जिसके अंदर क्या होता है कि आपके जो bacteria restore होगा साथ में आपको protein वगरा मिलेगी जिससे आपके बाल जो होगे मदबूत होगे तो इन सब को कैसे इस्तमाल करना उसके लिए आप मेरे अन्य वीडियो भी देख सकते हैं यदि हम बात करें कि आपको सरकों कुझली के लिए कौन से डॉक्टर को दिखाएं कौन से डॉक्टर इसका complete treatment करेगा यदि आपका natural तरीके से यह सही नहीं होता है तो उसके लिए आपको dermatologist होते हैं जिनको skin specialist बोलते हैं उनको आपको दिखाना होगा complete treatment के लिए तो दोस्तों अगर इस वीडियो की information आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेल करना ना भूले और यदि आपकी कोई query है तो comment box में comment कर सकते हैं With this thank you very much for watching Hudson Rambo